नमस्कार भैया, विद्या भारती की ऑनलाइन क्लास में एक बार आप सभी का पुनः स्वागत है। आज हम कक्षा बारह का जो जीव विज्ञान का पाठ आठ हम पढ़ रहे हैं, पादपों में खनिज पोषण जो हमारा चल रहा है, उसी में हम आगे अन्य पोषक तत्वों की खनिजों की भूमिका, उनकी कमी के न्यूनता के लक्षण के बारे में पढ़ेंगे। हमने अभी तक तेरह तत्वों का, पोषक तत्वों के भूमिका व उनकी न्यूनता के लक्षणों के बारे में पढ़ लिया है। आज हम जो शेष चार पोषक तत्व रह गए उनके बारे में अध्ययन करेंगे। इन पर अधिक, इन पोषक तत्वों पर ज़्यादा जोर देने का कारण ये है कि हर बार इनमें से दो प्रश्न ज़रूर परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए इसको हमने सही ढंग से पढ़ने का प्रयास किया है और आप भी इसका अध्ययन सही ढंग से करेंगे, ऐसी मेरी आपसे आशा है। तो आज हम एक अन्य पोषक तत्व, चौदह नंबर पोषक तत्व है कॉपर, उसके बारे में अध्ययन करते हैं। तांबा, कॉपर जिसको हम बोलते हैं सी यू इसका प्रतीक होता है। अब कॉपर का अवशोषण पौधे किस रूप में करते हैं? तो कॉपर का अवशोषण दो आयनों के रूप में कॉपर पाया जाता है मुख्यतः, एक तो cupric C U plus two और क्यूप्रस सी यू प्लस के रूप में, जिस दोनों ही रूपों में पादप इसका अवशोषण करते हैं। कॉपर है वो सक्रिय एंजाइम पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज का प्रमुख घटक है। ये एक एंजाइम है जिसका नाम है पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज। तो पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज क्या है? ये एक फलों में जो फल होते हैं उनमें जल की मात्रा बनाए रखने वाला एक एंजाइम होता है। पॉलीफिनॉल जो ऑक्सीडेज एंजाइम है, ये फलों में जल की मात्रा की को बनाए रखने का या एक ये एक एंजाइम है जिसका जो कॉपर की उपस्थिति में इसका निर्माण होता है या कॉपर इसमें प्रमुख भूमिका निभाता है। फिर अगला है, ये प्लास्टोसाइनिन में उपस्थित होता है। अब प्लास्टोसाइनिन क्या होता है? तो प्लास्टोसाइनिन पौधों में पाए जाने वाला एक तांबा युक्त प्रोटीन है। तो प्लास्टोसाइनिन क्या है, ध्यान में रहना जरूरी है। हालांकि आपसे इसके बारे में ज़्यादा नहीं पूछते, लेकिन फिर भी अगर कोई नाम आता है तो उसके बारे में जानना आवश्यक है। तो प्लास्टोसाइनिन एक तांबा युक्त प्रोटीन है जो पौधों में जो प्रोटीन जो इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण की मध्यस्थता का कार्य करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण में इसकी प्रमुख भूमिका होती है। किसकी? प्लास्टोसाइनिन की। तो प्लास्टोसाइनिन एक इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण में मध्यस्थता मध्यस्थता का कार्य करता है। इसका प्रयोग, अब जो कॉपर है इसका प्रयोग प्रकाश संश्लेषण इलेक्ट्रॉन में के अभिगमन यानी आवागमन आने जाने में भी इसका उपयोग होता है। तो कॉपर एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, खासकर इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण में। अब कॉपर की न्यूनता के लक्षण क्या है? कॉपर की न्यूनता से पत्तियों के शीर्ष भाग है वो हरी हरिमहीनता प्रदर्शित करते हैं, पत्तियाँ मुरझाने लगती है, मुड़ने लगती है, पत्तियों के जो शीर्ष भाग है वो सफ़ेद हो जाते हैं। नींबू में इसकी कमी से, ये प्रश्न 2018 में पूछा गया था। तो नींबू में इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? शीर्षारंभी रोग। परीक्षा में इसे परीक्षा में जब 2018 में प्रश्न आया था तो प्रश्न पूछा गया था कि नींबू में शीर्षारंभी रोग किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है, तो उसका उत्तर था कॉपर। प्रश्न पूछा गया था, उसकी भाषा ये थी कि नींबू में शीर्षारंभी रोग किस पोषक तत्व की कमी से होता है, तो वो किसकी कमी से होता है? कॉपर की कमी से। तो ये ध्यान में रखना। शीर्षारंभी रोग क्या होता है? शीर्षारंभी रोग जिसमें जो नींबू का पौधा होता है उसके जो टहनियाँ होती है, शाखाएं होती हैं, उनके जो शीर्ष भाग है वो अल्प विकसित रह जाते हैं या ये कहते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, जिससे पौधे की वृद्धि है वो रुक जाती है। और अगला इसका न्यूनता का लक्षण है कायिक तथा जनन वृद्धि। पौधे की कायिक वृद्धि रुक जाती है, पौधे की लंबाई में नहीं बढ़ता है, या उसकी जनन करने की क्षमता, जनन वृद्धि रुक जाएगी तो फिर उत्पादन क्षमता भी उसकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये हमने कॉपर के बारे में पढ़ा। अब हम अगला पढ़ते हैं molybdenum. Molybdenum M O, M capital है, स्मॉल ओ है। इसका अवशोषण मोलिब्डेनम आयन के रूप में होता है। इसकी आवश्यकता पादप को कम होती है, मोलिब्डेनम की आवश्यकता पादप को कम होती है। इसका कार्य क्या है? ये नाइट्रेट उपापचय क्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, यानी नाइट्रेट के उपापचय में इसकी भूमिका निभाता है, जिससे प्रोटीन या अन्य घटकों का निर्माण होता है। और इसके अलावा ये मोलिब्डेनम है एंजाइमों को सक्रिय करने का कार्य करता है। तो ये मोलिब्डेनम की क्या हो गई, भूमिका हो गई। अब इसकी न्यूनता के लक्षण क्या होते हैं? हरीमीनता प्रदर्शित करते हैं, पत्तियों में उत्तक क्षय हो जाते हैं, उत्तक क्षय मतलब वृद्धि नहीं करते, उत्तक नष्ट हो जाते हैं, पादप की वृद्धि रुक जाती है। प्रोटीन संश्लेषण रुक जाता है, प्रोटीन का जो संश्लेषण है वो क्या हो जाता है, रुक जाता है।
पत्ता गोभी में एक रोग होता है व्हिपटेल रोग। तो पत्ता गोभी में जो व्हिपटेल रोग होता है, जैसे पत्तियां इस प्रकार से होती हैं, जैसे मेरा हाथ है, तो व्हिपटेल रोग के कारण पत्तियां ऐसे मुड़कर ऐसे गड्ढे नुमा हो जाती है, मतलब गड्ढा बन जाता है, पत्तियां इस प्रकार से हो जाती है मुड़कर। तो इसको बोलते हैं पत्ता गोभी की पत्तियों में व्हिपटेल रोग, जिसके कारण पौधे की पत्तियां विकृत हो जाती है, मतलब मुड़ जाती है, ऊपरी जो पत्तियों के ऊपरी भाग है वो मुड़ जाते हैं, मुड़ने से पत्तियों की आकृति कैसी हो जाती है, ऐसे गड्ढे नुमा हो जाती है। और यह है व्हिपटेल रोग। तो परीक्षा में पूछा जा सकता है कि पत्ता गोभी में व्हिपटेल रोग किस पोषक तत्व की कमी से होता है, तो मोलिब्डेनम की कमी से होता है। पुरानी नीचे की जो पत्तियां हैं वो चितकबरे धब्बे, जो पुरानी पत्तियां हैं, परिपक्व पत्तियां, उन पे चितकबरे धब्बे दिखाई देने लगते हैं। पत्तियों के किनारे झुलस कर मुड़ जाते हैं, जैसे मैंने अभी बताया कि जैसे पत्ता गोभी की पत्तियों के किनारे वो ऐसे मुड़ जाते हैं, जैसे जड़े हुए होते हैं वैसे। तो ये है मोलिब्डेनम। अब अगला पोषक तत्व अपना क्लोरीन है। पादप क्लोराइड के रूप में आयन ग्रहण करते हैं। जो क्लोरीन का अवशोषण पादप करते हैं वो किस रूप में करते हैं? क्लोराइड आयन के रूप में, सी एल माइनस के रूप में। क्लोरीन की 100 से 300 पीपीएम मात्रा पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है। तो परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि क्लोरीन की कितनी मात्रा पौधे की वृद्धि के लिए आवश्यक होती है, तो 100 से लेकर 300 पीपीएम कम से कम आवश्यकता। ये जैव रसायन का प्रमुख घटक नहीं है। क्लोरीन है वो पादप के किसी भी भाग, पादप के जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या इनके निर्माण में भाग नहीं लेता, केवल उनकी निर्माण की प्रक्रिया को चलाता है। तो ये जैव रसायन का घटक नहीं होता, केवल अन्य जो क्लोरीन कार्बोहाइड्रेट उपापचय का भाग होता है, मतलब उसको क्रिया को, उपापचय क्रिया को शुरू करता है या उसकी क्रिया को चलाने में सक्षम होता है। इसके अलावा ये विद्युत आवेश संतुलन में इसका प्रमुख कार्य ये होता है, विद्युत आवेशों का संतुलन बनाए रखने में इसका प्रमुख भूमिका होती है। अब क्लोरीन की न्यूनता के लक्षण क्या होते हैं? इससे प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है वो प्रभावित होती है, वो कम हो जाती है, ऊतक क्षय हो जाते हैं, हरीमीनता हो जाती है पत्तियों में, फलों का निर्माण कम होता है। फल के निर्माण की प्रक्रिया क्या, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट की हमने ऊपर पढ़ा कि ये कार्बोहाइड्रेट उपापचय क्रिया को क्या करता है, प्रभावित करता है। या दूसरा पढ़ा हमने जैसे प्रकाश संश्लेषण क्रिया को भी ये नियंत्रित करता है, तो इसके कारण ये फल अगर प्रकाश संश्लेषण क्रिया या जो कार्बोहाइड्रेट उपापचय क्रिया प्रभावित होगी तो फलों का निर्माण क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो एक लास्ट पोषक तत्व अपना बचा है निकल। निकल को पहले आवश्यक तत्वों में शामिल नहीं थे, पहले सोलह तत्व ही थे, लेकिन बाद में जो एक वैज्ञानिक थे डॉल्टन नामक, उन्होंने सन उन्नीस सौ अट्ठासी में निकल को आवश्यक तत्वों की संज्ञा दी, उसको शामिल किया। पहले सोलह तत्व ही थी। तो निकल जो यूरिएज एंजाइम होता है, निकल जो होता है वो जो यूरिएज एंजाइम होता है उसके निर्माण में, जो यूरिया के निर्माण में, यूरिएज एंजाइम जो यूरिया के निर्माण में उपयोगी होता है, तो यूरिएज एंजाइम के प्रोस्थेटिक समूह, प्रोस्थेटिक समूह क्या होता है, तो हम एंजाइम वाले पार्ट में इसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपको मैं संक्षेप में बताता हूँ प्रोस्थेटिक समूह क्या होता है। जो प्रोस्थेटिक समूह होते हैं वो कार्बन प्रकृति के अप्रोटीन जो एंजाइम होते हैं, जैसे एंजाइमों की ये संरचना होती है, एंजाइम की संरचना में एक तो प्रोटीन भाग होता है, जैसे ये एंजाइम है, मान लीजिए ये एंजाइम है, तो एक भाग इसका ये हो गया, बाकी भाग ये हो गया शेष। तो ये भाग जो प्रोटीन युक्त होता है एक तो, और दूसरा भाग अप्रोटीन भाग होता है। तो जो अप्रोटीन भाग होता है एंजाइम का, उसे हम प्रोस्थेटिक समूह कहते हैं। तो जो प्रोटीन का एंजाइम, सॉरी, एंजाइम का जो अप्रोटीन भाग होता है जिसमें प्रोटीन नहीं होता, उस भाग को क्या बोलते हैं, प्रोस्थेटिक समूह कहा जाता है। और जो प्रोटीन युक्त भाग होता है वो अलग होता है, जिसे कोएंजाइम या एपोएंजाइम के नाम से जाना, जो प्रोटीन युक्त भाग होता है उसको कोएंजाइम या एपोएंजाइम के नाम से जाना जाता है, और इस भाग को, अप्रोटीन भाग को प्रोस्थेटिक समूह कहते हैं। तो ये एंजाइम वाले पार्ट में हम इसका विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो ये निकल यूरिज एंजाइम में प्रोस्थेटिक समूह के रूप में यानी अप्रोटीन भाग के रूप में कार्य करता है। हालांकि पौधों को निकल की आवश्यकता बहुत सूक्ष्म मात्रा में होती है, जो बीजों के अंकुरण के लिए बहुत आवश्यक होता है। तो ये ध्यान रखना, पौधों के अंकुर, बीजों के अंकुरण के लिए प्रमुख भूमिका कौन निभाता है, निकल। और ये पादप इसे किस रूप में, एन आई प्लस टू यानी द्विसंयोजी धनायन के रूप में इसका अवशोषण करते हैं। न्यूनता के लक्षण, इसकी कमी से पत्तियों में यूरिया का जमाव हो जाता है, क्योंकि यूरिएज एंजाइम नहीं बनता, अभी हमने ऊपर पढ़ा। अगर यूरिएज एंजाइम नहीं बनेगा तो यूरिया का जमाव हो जाएगा, यूरिया का संश्लेषण है वो ज़्यादा हो जाएगा। पत्तियां हरीमहीनता व उत्तक से ही चकत्ते प्रदर्शित करती हैं, पत्तियां हरीमहीन हो जाती हैं या उस पर चकत्ते बन जाते हैं, उत्तक नष्ट हो जाते हैं, जिससे उत्तक जहाँ नष्ट होते हैं वहाँ चकत्ते बन जाते हैं, धब्बे बन जाते हैं। तो ये हमने सत्रह पोषक तत्वों के बारे में हमने विस्तृत सही ढंग से इसके बारे में अध्ययन किया है। अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं कि खनिज लवण लवण होते हैं, उनके अवशोषण की क्रियाविधि क्या होती है।
तो हम खनिज लवणों के अवशोषण की क्रियाविधि का अध्ययन करते हैं। तो क्रियाविधि वैसे दो प्रकार से होती है, एक तो निष्क्रिय, एक सक्रिय। निष्क्रिय के तीन सिद्धांत हैं, सक्रिय के विभिन्न वैज्ञानिकों द्वारा दिए गए तीन सिद्धांत हैं, जिनका हम अगले वीडियो में सही ढंग से अध्ययन करेंगे, लेकिन हम अभी इनके बारे में अध्ययन करते हैं कि मृदा से जो मूल होती है, जड़ें होती हैं, वो खनिजों का अवशोषण करती है, जड़ें करती हैं। अब प्रश्न ये आता है कि हमने पीछे जो वीडियो पढ़े हैं, मूल की संरचना या जो हमने नोट्स पढ़े हैं, तो उनमें हमने पढ़ा है कि मूल जो होती है, मूल के प्रमुख भाग होते हैं, जैसे मूल रोम क्षेत्र होता है, एक मूल गोप क्षेत्र होता है, एक प्रौढ़ क्षेत्र होता है, एक विद्योतकी क्षेत्र होता है, एक दीर्घीकरण क्षेत्र होते हैं। तो पांच मूल के प्रमुख पांच भाग होते हैं, मूल रोम क्षेत्र, मूल गोप क्षेत्र, मूल प्रौढ़ क्षेत्र, विद्योतकी क्षेत्र, दीर्घीकरण क्षेत्र। तो मूल के सभी भागों से आयनों का या खनिजों का अवशोषण नहीं होता। किससे होता है? मूल के केवल विद्योतकी क्षेत्र और दीर्घीकरण क्षेत्र, दो क्षेत्रों से ही खनिजों का अवशोषण होता है। तो ध्यान में रखना है कि संपूर्ण मूल द्वारा खनिजों का या आयनों का अवशोषण नहीं होता। खनिजों का जो अवशोषण होता है वो या तो विद्योतकी क्षेत्र से होता है या मूल के दीर्घीकरण क्षेत्र से होता है, जो आयनों के रूप में होता है, धनायन या ऋणायन के रूप में, क्योंकि जो भी खनिज लवण है वो आयनों के रूप में पादप के मूलों द्वारा अवशोषित होते हैं। तो खनिज अवशोषण के प्रकार दो प्रकार के होते हैं, तो होता है निष्क्रिय अवशोषण और दूसरा होता है सक्रिय अवशोषण। तो निष्क्रिय अवशोषण सीधी सी बात है, आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है, निष्क्रिय अवशोषण मतलब जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है, और सक्रिय अवशोषण जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। सीधी सी बात ये है। तो इस प्रकार के अवशोषण में आयन उनके विद्युत रासायनिक विभव प्रवणता, विद्युत रासायनिक विभव प्रवणता क्या होती है? तो विद्युत रासायनिक प्रवणता का मतलब होता है कि कोशिका में जो खनिजों का, जो खनिज होते हैं, कोशिका में खनिजों की अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जो गति होती है, उस प्रक्रिया को हम रासा विद्युत रासायनिक विभव प्रवणता कहते हैं। तो अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जो खनिज होते हैं वो जाते हैं। जैसे मूल में जिस खनिज की सांद्रता कम हो जाती है, मिट्टी में उसकी सांद्रता ज़्यादा होती है, तो वो मिट्टी से किस में चले जाएंगे? मूलों में चले जाएंगे। तो इस प्रकार के अवशोषण में आयन इनके विद्युत रासायनिक विद्युत प्रवणता के आधार पर बिना एटीपी ऊर्जा, आपको पता है ना बिना ऊर्जा के ये क्रिया होती है, तो बिना एटीपी ऊर्जा खर्च किए कोशिका में प्रवेश करते हैं इसे हम निष्क्रिय अवशोषण भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम है, इसे भौतिक अवशोषण भी कहा जाता है। कई बार इसका नाम किताब में नहीं है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि इसे भौतिक अवशोषण भी कहते हैं। दूसरा होता है सक्रिय अवशोषण। सक्रिय अवशोषण जिसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, विद्युत विद्युत विभव प्रवणता या रासायनिक विद्युत विभव प्रवणता का इसमें कोई योगदान नहीं होता है। तो उपापचयी सक्रिय अवशोषण, उपापचयी ऊर्जा एटीपी के सहयोग से विद्युत रासायनिक विभव के विरुद्ध, यानी निम्न सांद्रता की ओर, निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर भी हो सकता है, तो ये उसके विरुद्ध आयनों का विसरण जो होता है उसे सक्रिय अवशोषण कहते हैं। अब जो निष्क्रिय अवशोषण होते हैं उसके तीन सिद्धांत हैं, सक्रिय अवशोषण उसके भी तीन सिद्धांत हैं जिनके बारे में हम अगले वीडियो में अध्ययन करेंगे। तो निष्क्रिय अवशोषण के सिद्धांत कौन कौन से हैं? पहला है संहति प्रवाह परिकल्पना या सिद्धांत, दूसरा है आयन विनिमय परिकल्पना या सिद्धांत, तीसरा है डोनन साम्यावस्था सिद्धांत। इन तीनों सिद्धांतों के बारे में और सक्रिय अवशोषण के सिद्धांत है, वाहक संकल्पना सिद्धांत है, आयन या साइटोक्रोम पंप संकल्पना सिद्धांत है या विद्युत रासायनिक प्रवणता की संकल्पना सिद्धांत है। इनके बारे में हम विस्तृत अध्ययन है वो अगले वीडियो में करेंगे। जब तक आप इस पाठ का जितना भी हमने पीछे पढ़ाया है उसका सही ढंग से रिवीजन करेंगे, उनका नोट्स तैयार करके उनको याद करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मैंने जो भी वीडियो बनाया उनको आप सही ढंग से देखें, उनको नोट करें। उनमें जो भी चीज़ आपको समझ में नहीं आती है वो अलग से नोट करें। जब भी विद्यालय खुलता है या आप मुझसे संपर्क करके उनके बारे में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।